नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों 14 मई कल कल अक्षय तृतीया का काफ़ी पावन दिन है। आप सभी को पता है, अक्षय तृतीया यूँ ही अक्षय तृतीया नहीं कही जाती। अक्षय का अर्थ मैंने पहली वीडियो में भी आपको बताया, अक्षय का अर्थ वो होता है जो कि क्षय न हो, समाप्त न हो। एक बार आप ध्यान दीजिए कि आपको आज के दिन दान करने को कहा जाता है, पूजा पाठ मंत्र जप करके माँ लक्ष्मी का आह्वान करने को कहा जाता है। तो ऐसा क्यों आज के दिन ही आपको क्यों कहा जाता है? तो आज का दिन बहुत ज़्यादा विशेष होता है। आज के दिन किया गया जो भी आपके द्वारा दान होता है, यज्ञ होता है, या फिर माँ लक्ष्मी के लिए कोई यंत्र बनाते हैं, कोई वस्तु अभिमंत्रित करते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वह आपको इस जन्म में तो सुख देती ही देती हैं, पूर्व जन्म के लिए भी वह आपके पास संचित हो जाती हैं। तो इसलिए अक्षय तृतीया का पर्व जो है बहुत विशेष होता है। एक चीज़ बता दूं, कुछ लोग जो है इन बातों पे भरोसा नहीं करते हैं कि वो जो कि पुण्य और दान इन सब बातों पे, पर मैं बता दूं कि यदि आप बहुत ज़्यादा पूजा पाठ कर रहे हैं और आपको इस जीवन में कोई सुख प्राप्त हो ही नहीं रहा है, तो आपको ज़रूर ध्यान देना चाहिए, आपको अपने पुण्य उदय करने की आवश्यकता है। पुण्य उदय करने का अर्थ हुआ कि जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ, अमावस्या हुआ, पूर्णिमा हुआ, या फिर कोई ऐसी तिथि हुई तो स्नान करके दान करने वाली, इन चीज़ों से पुण्य का उदय होता है। तो उसी प्रकार अक्षय तृतीया भी है। इस अक्षय तृतीया पे गंगा स्नान का बहुत विशेष महत्व है। तो गंगा स्नान कोई नहीं इस समय कर सकता है क्योंकि स्थिति हर जगह बहुत ज़्यादा खराब है। तो ऐसी स्थिति में आपको मालिक माँ गंगा का ध्यान करते हुए स्नान के पानी में गंगा जल जरूर मिलाना चाहिए, गंगा जल मिला करके स्नान करना चाहिए। अब बात करती हूँ कि यदि आप बाजार नहीं जा सकते हैं क्योंकि कहीं पे जो है लॉकडाउन थोड़ा सा कम है, कुछ दुकानें किराने वगैरह की खुली मिल रही हैं और कुछ नहीं मिल रही हैं, और ना ही आपकी शारीरिक स्थिति है कि आप मंत्र जप कर सकते हैं, आप बीमार हैं, कारण कोई भी हो सकता है जिससे आप ना तो मंत्र जप सकते हैं ना फिर कुछ खरीद सकते हैं। तो ऐसे में एक बहुत ही सस्ती चीज़ और एक बहुत ही आसान उपाय है जिससे आप माँ लक्ष्मी को अपने घर में बुला सकते हैं। और दूसरी बात जो मैंने कहा आपको कि आपके पुण्य उदय होना चाहिए, यानी कि कोई ऐसा कार्य आप करें जिससे भविष्य में आपको, आपके साथ आपका पुण्य जो है वह चलता रहे और जीवन में आने वाले सुखों को आप प्राप्त कर लें। तो देखिए, ये तो बहुत अच्छी बात है कि लोग आज के दिन सोना खरीदते हैं, लेकिन जो सोना नहीं खरीद सकता, चांदी नहीं खरीद सकता, बर्तन नहीं खरीद सकता, तो आप सोच रहे होंगे कि मैं ये बात क्यों कर रही हूँ, क्योंकि जब कुछ कमेंट ऐसे मेरे पास आए थे कि कुछ लोग जो है कि वो इतने ज़्यादा परेशान हैं कि भगवान की पूजा के लिए धूप बत्ती भी नहीं ला सकते। लेकिन मैं अब उनके लिए क्या कहूँ, आप बताइए कि मेरा काम है उपाय बताना, और उपाय मैं इतने बताती हूँ कि जो कोई ना कोई किसी न किसी को, मान लिया कि आपको एक उपाय फ़ायदा नहीं करेगा, दूसरा करेगा। वैसे एक चीज़ मैं भी बिल्कुल दावे के साथ आपको कह रही हूँ कि मेरे द्वारा जो भी उपाय बताए जाते हैं वो बिल्कुल ऐसे होते हैं कि आपके करने की देर है। तो अब बताइए, ऐसी जगह पे आप समुद्र के किनारे होने पे भी आप प्यासे हैं, तो ऐसा मतलब इसका क्या फ़ायदा? आप वीडियो देखते भी हैं, वीडियो देख करके यदि आप कोई उपाय नहीं करेंगे, आप अपने मन में ही सोच करके बैठेंगे तो ऐसे कैसे होगा? क्योंकि मुझे तो भरोसा है कि यदि आपने उपाय किया होता तो जीवन में ऐसा दिन कभी नहीं आता कि आप धूप बत्ती या फिर भगवान के भोग के लिए परेशान होते। क्योंकि यदि आप मेरे साथ बहुत दिनों से जुड़े हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो समय समय पे मेरी वीडियो का टॉपिक कुछ और होता है, लेकिन मैं उसमें कमेंट जो आपके आते हैं उसमें मैं जोड़ करके और वो बातें ज़रूर बता देती हूँ। तो मुझे नहीं विश्वास है कि उपाय करने के बाद कोई इस प्रकार की मारा मारा फिरता धन के लिए या फिर इतनी परेशानी हुई। खैर चलिए, यदि आप देखते हैं तो उपाय कीजिए, बस बस मैं इतना ही कह सकती हूँ कि जो मैं उपाय बताती हूँ उसमें ऐसा कोई नहीं है कि आपको रिस्क लेने की ज़रूरत है या फिर कुछ है। जो भी उपाय होते हैं वो बिल्कुल शास्त्रीय होते हैं, किसी समस्या का सामना आपको इस उपाय को करने के बाद नहीं मिलेगा। दूसरी चीज़ की ज़्यादातर उपाय ऐसे होते हैं जो मैं खुद करती हूँ या फिर हो सकता है कि इस समय मैं नहीं कर रही हूँ लेकिन मैं उसको कर चुकी हूँ। दूसरी चीज़ है कि यदि मैं नहीं उस उपाय को इस समय कर रही हूँ तो कोई है जो मेरे बताए हुए उपाय को कर रहा है और मुझे बता रहा है कि उससे फ़ायदा हो रहा है। नहीं तो देखिए, यूट्यूब पे आप सभी जानते हैं बहुत सारे उपाय हैं, कुछ भी बताया जा सकता है, लेकिन कुछ भी कभी नहीं बताती हूँ मैं। मैं एक उपाय जिससे फ़ायदा हो रहा है वो अधिकांश लोगों को बार बार बताती हूँ और वो लोग इसका फ़ायदा भी लेते हैं जो लोग की थोड़ा सा परिश्रम करना चाहते हैं। तो मेरे इतने कहने का सिर्फ और सिर्फ यही मतलब है कि आप भी जो है फ़ायदा ले इस उपाय का, तभी जा कर के सिर्फ वीडियो सुनने से आपको कोई लाभ नहीं हो सकता। तो मैं कह रही थी कि यदि आप सोना नहीं खरीद सकते हैं, कोई उपाय नहीं कर सकते, मंत्र भी जप नहीं कर सकते, तो बड़ी साधारण सी विधि है जो कि आज के दिन आपको करना है। सर्वप्रथम तो एक चीज़ आप समझ लीजिए कि आज के दिन आपको जौ खरीद के लाना है। जौ आपको एक दिन पहले ही मंगवा लेना है क्योंकि उस दिन पता नहीं आपको ये चीज़ मिल पाएगी या नहीं। वैसे जौ बड़ी साधारण सी चीज़ है जो किराने की दुकान पे आपको मिल जाएगी, तो जौ मंगवा लीजिए और जौ के साथ आप पीली कौड़ियाँ, पीली कौड़ियाँ ये भी बहुत सस्ती होती हैं, यानी कि कौड़ियों का जो आपको किराने की दुकान भी मिल जाएगी, पूजा पाठ की दुकान पे भी मिल जाएगी। आप ढूंढे तो बहुत ना तो सोना जैसे मांगी है, ना चांदी, ना वस्त्र, कुछ भी नहीं, बहुत सस्ती सी सस्ती सी चीज़ें। और ग्यारह कौड़ियाँ जो है आपको अपने घर आज के दिन ले आना। एक दिन पहले भी आप चाहें तो ले सकते हैं इसको। आज के दिन ले आने के बाद जो है आपको इसको ना पूजा करना है ना पाठ, मैंने पहले ही कहा, क्योंकि बहुत सारे लोग कहेंगे कि मैं पूजा नहीं कर सकती, पाठ नहीं कर सकती, बैठ नहीं सकती, जो भी समस्या हो। अब इसको आज के दिन आपको ले आना है और इसको ले करके कौड़ी कौड़ियों को ले आ करके और इसको गंगा जल में धुलना है। गंगा जल में धुल करके भगवान विष्णु के साथ थोड़ा सा जौ और इन कौड़ियों को आपको रख देना है, सामने रख देना है। यदि संभव हो तो एक दीपक जला लीजिए और दीपक जला करके आप इन कौड़ियों के पास रख दीजिए और माँ लक्ष्मी और श्री हरि विष्णु से प्रार्थना करें।
प्रार्थना करके आप वहाँ बैठ जाएँ। देखिए, इतना तो हम सभी को करना ही चाहिए। वहाँ पे बैठ जाएँ और संभव हो तो श्री सूक्त के पाठ करें, नहीं हो तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। इस भ्रम में न पड़ें कि आज सिर्फ माँ लक्ष्मी की ही आराधना करनी है। लक्ष्मी नारायण की आराधना साथ करेंगे तभी जाकर के जीवन में आपको सुख की अनुभूति होगी। तो ये करके आप जो है पूरी रात और पूरे दिन आप जो चीज़ें मैंने बताई, ये दो चीज़ वो वहीं पड़े रहने दें। अब यहाँ पड़े रहने से ये चीज़ें जो है वह अभिमंत्रित हो जाती हैं। अभिमंत्रित होने के बाद जो है हम अगली सुबह इनको स्नान वगैरह करके जो भी आपके दैनिक कार्य होते हैं वो करने के बाद आपको इन चीज़ों को उठा करके और जहाँ पे आप अपना पैसा रखते हैं तो वहीं रख दे, या फिर यदि आप वहाँ नहीं रखना चाहते हैं तो इनको आप पूजा घर में एक पोटली बना करके ही रख दे। वैसे ये उपाय वहीं ज़्यादा असर करता है जहाँ आपका धन रखा हुआ होता है, क्योंकि धन में वृद्धि कराने वाला ये उपाय है, इसलिए इसको रखने का स्थान भी वही होना चाहिए जहाँ आप अपना पैसा धन रखते हैं, ज्वेलरी रखते हैं। तो ये काम, लेकिन जो आप बांधने का इसको कपड़ा लेंगे वो चमकता हुआ होना चाहिए, यानी कि जो साटन के कपड़े होते हैं, जो चमकीले हो कपड़े होते हैं वो ले लें, या फिर यदि आप जो दुर्गा जी की चुन्नी होती है चमकने वाली, उसमें भी आप बांध सकते हैं। देखिए इसको अब मैं बताती हूँ आपको कि ये उपाय असर कैसे करता। कौड़ियाँ जो है वह समुद्र से प्राप्त होती है और आप सभी जानते हैं कि माँ लक्ष्मी की उत्पत्ति भी समुद्र से ही हुई है, तो इस नाते कौड़ियों का संबंध सीधे माँ लक्ष्मी से है। और यदि इसको विशेष मुहूर्त में ला करके हम माँ लक्ष्मी के चरणों में रखते हैं तो इसमें माँ की कृपा आती है और ये कौड़ियाँ जहाँ रहती हैं वहाँ माँ लक्ष्मी की साक्षात कृपा बरसती है। तो ये साधारण सा उपाय आपको बहुत ज़्यादा लाभ देगा। अब बात करती हूँ जौ की। देखिए दोस्तों, जौ जो है एक बहुत पवित्र अनाज माना जाता है। अक्षय तृतीया के दिन आपको यदि सत्तू खा सकते हैं तो बहुत अच्छी चीज़ है, नहीं तो कम से कम एक जौ, कच्चा जौ भी आप अपने दांतों के नीचे रख के दबा करके इसका भक्षण करें, क्योंकि शास्त्र कहता है कि जौ भक्षण करने से हमारे जन्म जन्मांतर के पाप जो है वह नष्ट हो जाते हैं और पुण्य का उदय होता है। जौ जो है बहुत पवित्र अनाज वैसे ही माना जाता है, क्योंकि जब यज्ञ हवन होता है तो उसमें भी जौ का प्रयोग किया जाता है तिल और चावल के साथ। और दूसरी चीज़ बता दूं कि ये जौ जो है वह भगवान विष्णु के चरणों में, मैंने बताया अभी आपको, तो ये सारी चीज़ें आपको चमकीले कपड़े में बांध करके और अपने उसमें रख लेना है जहाँ पे आप पैसा रखते हैं। तो पीला कपड़ा जो है दोस्तों वो मंगल को रिप्रेजेंट करता है, सॉरी लाल कपड़ा मंगल को रिप्रेजेंट करता है। और जब माँ लक्ष्मी की कौड़ियाँ लाल कपड़े में बांध करके रखी जाती हैं तो वो निश्चित रूप से धन बढ़ाने वाली होती हैं। तो ये आसान सा उपाय है और बहुत कम पैसे में ये चीज़ें आपको प्राप्त भी हो जाएंगी। अब एक चीज़ और बताऊं दोस्तों, यदि आप कर सकें तो आप आज थोड़ा ही लेकिन जौ ज़रूर दान करें, यानी कि कुछ और निकालें ना निकालें, आप ये मतलब कहूँ तो ब्रह्मास्त्र ये उपाय है। यदि कि आज के ज़माने में, आज के समय में आप पूजा पाठ तो बहुत ज़्यादा करते हैं और आप परेशान हैं, दुखी हैं, तो जब आप ज्योतिष के पास जाते हैं तो वो ये बताता है कि ये आपके पूर्व जन्मों का कर्म जो था वो अब उदय हुआ है, इसकी वजह से आपको कष्ट मिल रहा है और इतने दिनों तक आपको कष्ट मिलेगा, उसके बाद जो है आपकी गाड़ी की पटरी पे आ जाएगी। लेकिन दोस्तों ये जौ जौ जो है वो पूरे जन्म के पाप को नष्ट करता है और अक्षय तृतीया के दिन यदि हम जौ का दान करते हैं तो ये हमारे साथ पुण्य बन करके हमारे पूरे जीवन चलता है। ये मेरी बात नहीं है, ये शास्त्र का कथन है, इस बात को आपको ध्यान रखना चाहिए। तो यदि संभव हो तो पूरे परिवार जो है जौ का दान, एक एक मुट्ठी ही सही, लेकिन आप जौ का दान करें। और अगर बाकी वस्तुएं आप दान करना चाहते हैं तो मैंने बताया है कि जल जल से भरा हुआ पात्र यदि आप दान करें तो बहुत अच्छा और बहुत पुण्यदायी माना जाता है। तो जल आप दान कर सकते हैं। कोई प्यासा आज के दिन आपके घर यदि आ जाता है, हो सकता है कि कोरियर वाला ही आ जाए, कोई आ जाए तो उसको पानी के लिए पूछ लें, क्योंकि ये भी एक पुण्य का काम होता है। यदि हमारे दरवाजे कोई आता है तो उससे पानी के लिए हमें अवश्य पूछना चाहिए। तो लक्ष्मी नारायण की ये पूजा तो आपने कर ली, लेकिन एक चीज़ और बताऊंगी आपको कि कुछ नहीं कर सकते हैं तो आप अपने घर में मोबाइल में विष्णु सहस्त्रनाम या फिर श्री सूक्त के ग्यारह पाठ जो है वह आप लगा करके यानी कि मोबाइल में रख दीजिए और ये चलता रहे। बस आप अपना कोई भी काम कर रहे हैं ध्यान उधर रखिए, क्योंकि शास्त्र में बताया गया है कि यदि हम कोई चीज़ पढ़ नहीं सकते हैं तो उसको सुनने का भी बहुत अधिक पुण्य मिलता है। हम जैसे देखिए, जैसे कि सत्यनारायण भगवान की कथा हुई, कलयुग में वो कल्प वृक्ष के समान कही जाती है। तो यदि कोई जातक, को, कोई क्या, मुझे लग रहा है बहुत कम लोग होंगे जो खुद से विष्णु विष्णु भगवान की सत्यनारायण की कथा कहते होंगे। बहुत ज़्यादा लोग हैं जो कि ब्राह्मण पुरोहित को बुला करके सुनते हैं और उनका सुनना जो है वह श्रेष्ठ फलदायी भी होता है। उसी प्रकार यूट्यूब पे भी आप चाहें तो ये चीज़ें सुन सकते हैं, या फिर आप अपने घर में यदि आप ये चीज़ें नियम बना लें तो जीवन में धन की कमी कभी रह ही नहीं जाती है। तो उपाय कीजिए, उपाय करने से जीवन में निश्चित रूप से सफलता आती ही आती है। और जो मैंने लगातार तीन अक्षय तृतीया की विधि बताई है, मुझे तो पूर्ण भरोसा है कि यदि कोई इस उपाय को करता है, वर्ष पर्यंत में चाहे कैसी गरीबी हो, जल करके भस्म होनी ही होनी है। इतना मेरा विश्वास है, दावा है। बस उपाय को कीजिए और लक्ष्मी नारायण देखिएगा आपकी झोली कैसी भरेंगे। बल्कि मैं तो ये कहती हूँ कि उम्मीद से ज़्यादा, चाहे कोई पुण्य, पुण्य कर्म हो, पाप कर्म हो, मुझे नहीं पता है, लेकिन यदि आप उनके शरण में गिरेंगे निश्चित रूप से वो झोली आपकी भरेंगे। अरे भगवान के लिए धूप बत्ती और भोग की बात तो छोड़ दीजिए आप, आपके पास इतना हो जाएगा कि आप भगवान और अपने को भर करके और दूसरों को दान करते फिरेंगे। बस यकीन कीजिए भगवान पे और आप जो भी उपाय है उस पे अमल करना शुरू कीजिए। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।